जी अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आज है जी दिसंबर की ग्यारह दो हज़ार बाईस और दिन है आज इतवार का। अच्छा, थोड़ी देर पहले मैंने एक वीलॉग किया था imran khan साहब पे, आ, उसमें मैं एक चीज़ भूल गया था, वो जो imran khan की स्पीच के बारे में। तो imran khan की स्पीच, imran khan साहब ने स्पीच में आ, कुछ नंबर्स दिए थे कि जी हमारे दौर में बेसिकली कंपैरिजन था खान साहब की हुकूमत का और और करंट या उससे पिछली हुकूमत का। तो इमरान रियाज खान साहब ने भी उस उस पर बात की है। <clears throat> तो उसमें मैं ये कहना चाह रहा था कि ये जो नंबर्स हैं, जिस तरह के स्टैटिस्टिक्स होते हैं या कोई आपको ये डेटा एनालिसिस करते हैं, ये उन लोगों के लिए होता है जो लोग, जिन लोगों को इसकी फ़िक्र होती है, जो जब वोट डालते हैं तो देखते हैं कि हाँ जी आ, कौन सही है कौन गलत है। हमारी जो कौम है, स्पेशली जो पटवारी हैं या जो जाले हैं, इनको इससे कोई गर्ज़ नहीं है, ठीक है ना। ये जो नंबर्स हैं इनका कोई फ़ायदा नहीं है इनको बताने का। ये एक जाहिल किस्म की कौम है। ज़हन मेरे मैं जाहिल कह रहा हूँ, अनपढ़ नहीं कह रहा। अनपढ़ तो ये हरगिज़ नहीं है, बहुत पढ़े लिखे हैं, लेकिन हैं ये परले दर्जे के जाहिल। तो इनको इससे फ़र्क नहीं पड़ता। और जो जाहिल नहीं है वो उनको उनको कोई और मजबूरियाँ, कोई नौकरियाँ या कोई और सिफारिशें या और चक्कर होते हैं, लेकिन जनरली जाहिल। तो उनको इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि जीडीपी पहले इतनी थी, खान साहब के दौर में इतनी हो गई, रेमिटेंसेस पहले इतनी थी, उनको इससे नंबर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पीपीपी के लिए भुट्टो जिंदा है, जो इनके लिए जो पीएमएलएन है उनके लिए जो है नवाज शरीफ है, बस। उनको इससे गर्ज नहीं है कि नवाज शरीफ कोई शराबी है या कोई चोर है, उनको इससे कोई गर्ज नहीं है, ठीक है ना। आधे तो मानते भी नहीं है, इतने जाहिल हैं कि ये मानते भी नहीं है कि ये, ये सच है। तो इन नंबर्स का कोई फ़ायदा नहीं है बताने का। जो जो पीटीआई के हैं तो वो ऑलरेडी पीटीआई में हैं, उनको इससे क्या, ठीक है। एस्टेब्लिशमेंट को बताना उनको इससे फ़र्क नहीं पड़ता, उनको ऑलरेडी पता है, ठीक है। तो इन नंबर्स का कोई फ़ायदा नहीं होता, ये बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये समझे एक एक रेटरिक की है, एक बस ऐसे ही है कि आप अपने आप को खुश कर रहे हैं, बंदा कर रहे हैं कि हाँ जी मैंने बड़ा काम किया है, वो ठीक है। लेकिन इसकी कोई वो, वो कहते हैं ना it falls on deaf ears, वो चक्कर है। इनके कान बंद है, ठीक है ना। ये जहाँ लोग होते हैं ना, इनके कान बंद होते हैं। इनको आप सूरतें सुना दें, आयतें सुना दें, हजूर पाक की हदीसें सुना दें कि जी करप्शन नहीं करनी, इनको इससे नहीं फ़र्क पड़ता कि कुरान में क्या लिखा है या क्या क्या या क्या है, ठीक है ना। ये चोर पार्टी है, नून लीग होगी, पीपीपी होगी, ये चोरी से आए हैं, ये चोरी से आएंगे और चोरी से ही आते रहेंगे।
तो इस पे मेहनत करना, नंबर्स बताना, ये होता है जहाँ लोग यहाँ लोग थोड़े से जिनके दिमाग खुले हों और वो खुद कंपैरिजन करते हों। मतलब मैंने वोट डालना है किसी पार्टी को, तीन पार्टीज़ हैं, चार पार्टीज़ हैं, और मैं खुद एनालिसिस करूँ, हाँ यार इस पार्टी ने ये किया था, इस पार्टी ने जो हॉस्पिटल बनाए थे, इसने स्कूल बनाए थे, इसने फलां काम किया था, इसने बिजली दी थी, सस्ती की थी, जो भी है, तो मैं खुद एनालिसिस करूँ। pakistan की जमहूरियत में ये एनालिसिस नहीं है, ठीक है ना। ये जाहिलों का टोला है, जो पटवारी हैं उनको से फ़र्क नहीं पड़ता, वो कहेंगे सब झूठ है। अब मरियम को देख लें, उनका कोई बयान सच्चा नहीं होता, झूठ पे झूठ, लेकिन कोई लेकिन फिर भी जो पीछे हैं वो कहते हैं शेर है ये, ठीक है ना, वो शेर है, वो शेर नहीं है। भाई इनको बस शेरों से, इनको बस यही है कि शेर कौन है, शेर नहीं कौन है, इनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये सारा फजूल है नंबर्स। जब आप किसी कंपटीशन में आते हैं ना, कोई भी कंपटीशन हो, क्रिकेट हो, हॉकी हो, सियासत हो, कुश्तियाँ हो, जो भी हो, तो उस गेम के या उस सिस्टम के रूल्स होते हैं, ठीक है। बॉक्सिंग करने हैं, बॉक्सिंग के रूल्स हैं, आप आप क्रिकेट खेलने हैं, क्रिकेट के रूल्स हैं। दस टीमें आती हैं और वो फेयर खेलती हैं। एक टीम जो है वो गंदी टीम है मसलन, तो अगर एक गंदी टीम आ जाती है जो रूल्स पे ही नहीं खेलती, तो फिर वो फिर वो मुकाबला नहीं है, फिर आपका उसमें कोई काम नहीं है, ठीक है ना। फिर वो गंदी करेंगे, पैसे देंगे, सिफारिशें करेंगे, जो भी है, अंपायर ख़रीद लिया, जज ख़रीद लिए, वकील ख़रीद लिए, वो फिर वो फिर वो गेम शुरू हो जाती है। तो pakistan में फ़िलहाल ये है, ये नहीं होगा, ये मैं नहीं कह रहा कि कभी भी ये ठीक नहीं होगा, ठीक होगा ज़रूर, नेचुरल कोर्स तो लेगी डेमोक्रेसी pakistan में, लेकिन वो तकरीबन कोई पचास से सौ साल, डेढ़ सौ साल बाद की बात है। ये ये बात आपकी बैड लक है खान साहब की कि वो वक्त से बहुत पहले आ गए हैं, ठीक है ना। ये सिस्टम उनके लिए उनके लिए भी तैयार नहीं है, अभी हम वहाँ नहीं पहुँचे कि जी फेयर गेम हो, लोग इतने इतने सही हों कि लोग एनालाइज करें, हाँ जी खान साहब ने क्या किया है, गरीबों को क्या दिया है, अमीरों को क्या दिया है, टैक्स का क्या किया है, नून लीग ने क्या किया है। जो लोग बिल्कुल अनबायस्ड होकर एनालिसिस करें, हमारी वो हमारे वो लोग ही नहीं है। अब जाएं सिंध में, जिए भुट्टो जिए भुट्टो, वो मर गया, कितने साल हो गए, आगे कितने चोर आ गए और मज़ीद चोरों की हुकूमत है, लेकिन उनके लिए जिए भुट्टो है। उनको जीडीपी क्या है, तो फलां क्या है, तो हमने कितनी बिजली पैदा की, तो हमने कितने कॉलेज खोले, उनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, किसी एक बंदे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये ये ऐसे ही है भैंस के आगे बीन बजाना, भैंसें खड़ी हैं, आप आगे बीन बजा रहे हैं, किसी को समझ नहीं आ रही कि आप आप क्या म्यूज़िक छोड़ रहे हैं, ठीक है ना। तो एक तो ये छोड़ दें काम, इसका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना। आ, तो इमरान रियाज खान भी बड़ी उसकी वो एनालिसिस दे रहा था कि जी फलां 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 कंपैरिजन, तो मैं हंस रहा था कि यार ये किसको बता रहे हैं आप, कौन सुन रहा है, ठीक है ना। imran khan को जो सुनता है उसको ऑलरेडी पता है, सबको पता है, ये नहीं है नून लीग को पता नहीं है, लेकिन वो एक जाहिल कौम है, उनको पता है कि ये खान सही कह रहा है, लेकिन उनका उनकी गेम में ये रूल्स नहीं है। नंबर्स पे बहस करो कि हम तरक्की करनी है, उन पे ये नहीं है। उनका ये है नैब खरीद लो, एफ आई ए को बंद कर दो, जज खरीद लो, एस्टैब्लिशमेंट में बंदे लगा दो, कोई जनरल लगा दो, कोई कोई पुलिस में लगा दो। उनका ये है जो उनको आता है। पैसे हैं, पैसों से आपने बंदे खरीदे, बंदे खरीद के आपने पैसे कमाए, पैसे कमा पे कमा के आप सिस्टम में आ गए, सिस्टम ने आपको एडवांटेज दिया, आपने और पैसे बनाए और बंदे खरीदे। तो इनका यही है, उनको पता है कि सिस्टम pakistan में अगर रहना है टॉप पे तो यही तरीका है। असूलों पे कि किताबें खोल के जी किताब में क्या लिखा है, मैंने मैंने शॉट ऐसे नहीं मारनी ऐसे मारनी है, तो ये वो वो नस्ल ही नहीं है, ठीक है ना। आप गलत नस्ल से पंगा ले बैठे हैं, ठीक है ना। आपकी क्लास फ़र्क है, आप हैं वेस्ट के लिए, वेस्ट में होते आप तो अब आप पता नहीं क्या बन चुके होते, ठीक है। यहाँ पे नहीं चलेगा, यहाँ पे जब चलेगा तो वो ऐसे ही जैसे पहले हुआ है, आपको चांस देंगे साइड पे कर देंगे। हज़ार हज़ार इनके तरीके इनके पास, देख लें, स्वाति को देख लें, इमरान रियाज खान को देख लें, शहबाज गिल को देख लें, अरशद शरीफ को देख लें, साबिर शाकिर को देख लें, डॉक्टर मोईद को देख लें, सारे भागते फिर रहे हैं, ठीक है ना। करप्शन की या की हो या ना की हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, कोई ना कोई वो जुगाड़ लगा लेते हैं। तो शाखाना देख लें आप, ठीक है ना। <laughs> घड़ी लीगल घड़ी, आपकी घड़ी, मैं मैं घड़ी खरीद दूँ खरीद लूँ, मैं घड़ी को तोड़ूँ, बेचूँ, जो मर्ज़ी करूँ, लेकिन आप देख लें, ठीक है ना। अब वो एक नया छोड़ दिया शोशा, खान साहब की कोई बेटी है, यार ज़ातियात पे क्या <laughs> इससे क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन वो ये यही बात है, उन्होंने रूल्स पे नहीं खेलनी क्रिकेट कि जी बॉल टेम्परिंग, उन्होंने बॉल टेम्परिंग भी करनी है, उन्होंने बड़ा कुछ करना है, ठीक है ना। तो ये छोड़ दें, ये सिस्टम आपके लिए नहीं है। जैसे मैंने पहले वीलॉग में भी कहा था, ये सिस्टम आपके लिए है नहीं, सारा सिस्टम ही आपके खिलाफ है। ठीक है, मकबूलियत अपनी जगह पे, लेकिन ये मकबूलियत जो है ना, ये कुछ नहीं कर सकती। इस वक्त सारा सिस्टम ढीठ हुआ हुआ है, इस्टेब्लिशमेंट से लेके सब ढीठ हो गए हैं। वो जब आप बच्चे को इतना मारते हैं ना कि वो ढीठ हो जाता है, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि वो आखिरी चीज़ है। जब आपने किसी को फेंटा लगा दिया तो पीछे क्या रह गया? तो सारे सिस्टम ढीठ हो गए हैं। एस्टेब्लिशमेंट ढीठ है, नवाज शरीफ ढीठ है, सब ढीठ है कि अब नहीं छोड़ना। तो अब आप आईएसआई ढीठ है, वो कहते हैं हमें छोड़ना ही नहीं है। वो मैं सुन रहा था हैदर मेहदी की एक एक वीलॉग रिसेंट, वो कह रहे थे कि आईएसआई जो है उनका जो वो जो नदीम अंजुम साहब हैं, वो वो जब लोगों से बातें कर उन्होंने की हैं, उन्होंने कहा कि इन्होंने खान साहब ने तो मेरा जो जो नॉमिनेशन थी डिले की थी, तो मैं तो उनको नहीं छोड़ूंगा। सच है झूठ हम नहीं कह सकते, हम हमारी वो एक्सेस ही नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूँ जो जो बातें मार्केट में हैं। तो वो बंदा ढीठ हो जाता है, और और, और वो बंदा जिसके पास पावर होती है, फिर तो अल्लाह ही हाफिज़ है ना, ठीक है ना। ये जब आईएसआई और ये जो मेजर जनरल जनरल्स, ये जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये जो ये जो पावे हैं, ये तो ये तो समझें कि खुदा हैं एक मुल्क के, ठीक है ना। लूजली मैं यूज़ कर रहा हूँ, कोई इसको वो ना बना दे। तो जब जब बंदा हल्का सा भी करप्ट हो ना, तो आप उसको इतनी पावर दे दें तो बंदा वो बर्बाद हो गया। तो एस्टेब्लिशमेंट ऐसे ही है, उनके पास बहुत पावर है। खान साहब कुछ नहीं कर सकते, मेरी बात लिख लें, इलेक्शन हो ना हो कुछ नहीं होना। इलेक्शन हो भी जाएं, आप दोबारा आ जाएं, ये दोबारा आपको निकाल देंगे। देखिए ना, आपकी हुकूमत किस पे खड़ी है? खड़ी है परवेज़ इलाही पे। तो परवेज़ इलाही कौन है? ठीक है ना। एस्टेब्लिशमेंट जो है जब चाहेगी उसको मनवा लेगी, ठीक है ना। वो बंदा आपका नहीं है, वो आपको कभी भी एक्सप्लॉइट करेगा, ठीक है। वो कह रहे हैं सियासत में कोई ज़मीर शमीर नहीं होता, पहली बात याद रखें, कोई चेंज नहीं करता। अगर आप ये कह दें कि जी अब कोई परवेज़ इलाही पीटीआई में आके कोई नेक हो गया है, ये नहीं कह रहा कि वो <laughs> गुनाहगार हैं, वैसे बता रहा हूँ कि वो एस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं तो एस्टेब्लिशमेंट के बंदे ही रहेंगे। ऐसा नहीं हो जाएगा कि हाँ जी अब खान साहब आ गए हैं ऊपर तो खान साहब बड़े शरीफ आदमी हैं तो मैं भी शरीफ हो गया, मुझे भी अल्लाह ने हदायत दे दी है। अल्लाह किसी को हदायत नहीं देता ऐसे लोगों को सियासत में, ये ऐसे ही होते हैं। अल्ताफ़ हुसैन देख लें, वैसे का वैसा, नवाज शरीफ देख लें, मरने के करीब हैं, ठीक है ना, लेकिन चोर, करप्शन, पैसे की लालच, बंदे मारने, कोई मसला नहीं है। और राना सनाउल्लाह को देख लें, ठीक है ना, तो ये सारे चोर ही रहेंगे, किसी को हिदायत नहीं मिलने वाली, क्योंकि ये वो नस्ल नहीं है। सियासत में जो आता है वो नस्ल नहीं होती जिनको हिदायत मिलती है। हिदायत मिलती है तारिक जमील को, जुनैद जमशेद को, ऐसे लोगों को। जब आप सियासत में आ जाते हैं तो अल्लाह वो नस्ल ही वो लेके आता है जिनको हिदायत नहीं मिल सकती। खान साहब शरीफ आदमी हैं, वो शरीफ ही रहेंगे। इमरान रियाज खान शरीफ ही रहेगा, कभी चेंज नहीं होगा, जितने भी लोग ये सारे हैं। जब सियासत में आप आ जाते हैं ना तो ये ये टीम ही वो होती है। ये समझें कि देखिए ना, हर हर डिपार्टमेंट का एक क्राइटेरिया है। जब आप जाते हैं इंटरव्यू देने, जो इंटरव्यूअर है वो ख़ास वो ख़ास चीज़ देखते हैं आपने, उसने एक एक क्राइटेरिया रखा होता है, यार मैंने ये चीज़ें पूछनी है, बंदा अगर इस तरह का हुआ तो ठीक है। तो सियासत का ये पहला क्राइटेरिया है, ठीक है ना, कि आपका ज़मीर कितना कमज़ोर है, ठीक है ना, आप ढीठ कितने हैं। तो अगर आप भरपूर ढीठ हैं तो आप सियासतदान हैं, कोई इसमें ज़मीर का ताल्लुक नहीं है सियासत में। ये जैसे एक कोई बिज़नेस होता है, ऐसे एक बिज़नेस है, इसका ज़मीर से, नेक होने से कोई ताल्लुक नहीं है। आपके सामने की बातें हैं। देखिए नवाज शरीफ तीन साल से बाहर है, झूठ बोल के बाहर गया, सबको पता है, लेकिन जो उसकी पार्टी के लोग हैं यहाँ पे पटवारी, उनके लिए वो शेर है। यानी कि झूठा आदमी, करप्ट आदमी, सो कॉल्ड लीडर यूके बैठा हुआ है तीन चार चार साल से। पहले सऊदीया था, भाग गया था, अब यूके भाग गया है, लेकिन वो उनके लिए लीडर है। उनके पास सौ बहाने हैं। आप देख लें हिना परवेज़ भट्ट की जो पोस्ट आती हैं, हमारा लीडर pakistan के बगैर रह नहीं सकता। यार तीन साल से तो बाहर बैठा हुआ है। इनके दिमाग बंद हैं। ये एक ऐसी नस्ल है जो जहालत के बड़े ही आला मेयार पे है, ये चेंज नहीं हो सकते। और आप कहें कि हिना परवेज़ भट्ट या ये मरियम औरंगजेब भी चेंज हो जाएंगी, तो ये, ये वो नस्ल नहीं है, ठीक है ना। इनके वो, इनमें वो वाले जीन्स नहीं है। तो पॉइंट ये था मेरा कि ये नंबर शंबर है ना, ये नंबर बिल्कुल इनका कोई फ़ायदा ही नहीं है किसी को बताने का। जिनको बताना चाह रहे हैं आप, वो उनके लिए भुट्टो जिंदा है, ठीक है। चलें, अल्लाह हाफिज़।